उजास एक प्रवेशिका पुस्तक है जिसका निर्माण राष्ट्रे साक्षरता केंद्र प्रकोष्ट CNCL NCERT द्वारा किया गया है और इसका ध्वनी रुपांतरण केंद्रिय शेक्षिक प्रवध्योगी की संस्थान CIET द्वारा किया गया है ये प्रवेशिका पुस्तक पंद्रा वर्ष या उससे अधिक आयो के असाक्षर लोगों को साक्षर करने के लिए बनाई गया है इसमें बुन्यादी साक्षरता भाषा, संख्याग्यान और महतुपूर्ण जीवन कौशल Critical Life Skills विशियों को समिलित किया गया है उजास, प्रवेशिका, भाग एक, पाठ एक, परिवार और पडोस, भाग एक, अ, आ, न, प, स, र, व, प्रिष्ट एक इस प्रिष्ट पर लिखा है मेरी किताब और यहाँ पर कुछ लिखने के लिए कहा गया है जैसे मेरा नाम, अब यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है फिर मेरा पता, यहाँ पर आपको अपना पता लिखना है और फिर लिखा है मेरा मॉबाईल नमबर यहाँ पर आपने अपना मुबाइल नमबर लिखना है प्रिष्ट दो और तीन पर एक चित्र है यहाँ पर कुछ बोर्ड भी दिखाए गए हैं जैसे शासकी चिकित्सा केंद्र, आरिफ फुट वियर, मुस्कान बोटिक, राशन की दुकान और एक दूसरी दुकान में बोर्ड लगा है जिस पर लिखा है रिंकू साइकिल रिपेर प्रिष्ट दो पर दिये गए चित्र में आरिफ फुट वियर के दुकान से महिला और पुरुष जूते लेते दिखाए गए हैं साथ ही यहाँ पर दो व्यक्ति बाते कर रहे हैं के उपर उपले सूकते दिखाए गए हैं एक अन्य घर पर कुछ और समान रखा है एक घर के बाहर दिवार पर उपले सूकते हुए दिखाए गए हैं इसके अलावा इस चित्र में कुछ पेड़ पौधे भी दिखाए दे रहे हैं और साथ ही यहाँ पर कुछ खंबे और तारें भी दिखाई दे रही हैं। साथ ही एक व्यक्ति अख़बार पड़ता दिखाया गया है। उस व्यक्ति के पीछे एक चारपाई रखी हुई है। एक घर में एक महिला बाहर खड़ी महिला से बातें करती दिखाई गई है। एक व्यक्ति अपनी गाये को ले जाते हुई दिखाई दे रहा है। यहाँ पर एक बुजर्ग व्यक्ति को कपड़े सुखाते हुई दिखाया गया है। साथ ही यहाँ पर एक गली में एक व्यक्ति मुँपर मास्क लगाये और हाथ में जोड़ा लिये जाते हुई दिखाया गया है। गली में एक मुर्गी सड़क पर दिखाई दे रही है। प्रिष्ट तीन पर बाल विद्याले का चित रहे। एक महिला अपने घर के बाहर बैठ कर दूसरी महिला से बाते कर रही है। यहाँ पर राशन के दुकान में एक व्यक्ति बैठा हुआ दिखाया गया है। यहाँ पर एक दूसरी दुकान में बोर्ड लगा है जिस पर लिखा है रिंकू साइकिल रिपेर। रिंकू साइकिल रिपेर दुकान में कुछ टायर लटके हुए दिखाई दे रहे हैं। और दुकान के अंदर एक व्यक्ति बैठा कुछ काम करता दिखाया गया है। इस प्रकार प्रिष्ट दो और तीन पर जायर को धक्का दे रहा है। विभिन कार होते हुए दिखाए गए है। हमने कुछ प्रश्णों के जवाब आप से जाने। इन प्रश्णों के अलावा भी अगर आप इस चित्र में कुछ और भी देख पा रहे हैं तो आप उनके उत्तर भी ढून सकते हैं और उनका जवाब भी लिख सकते हैं। प्रिश्ट चार पाठ एक परिवार और पडोस। यहाँ पर हम सीखेंगे अ, आ, न, प, स, र, और व इसके अलावा यहाँ पर एक से नौ तक की संख्याएं पहचानना, पढ़ना और लिखना भी हम सीखेंगे। चित्र से अनुमान लगा कर पढ़िये। यहाँ पर दुकान लिखा है। दुकान के बाहर एक बोड लगा है, जिस पर चीनी, दाल और चावल लिखा है। साथ ही इन वस्त्मों के मूले भी दर्शाय गए हैं। जैसे चीनी 15 रुपे किलो, दाल 30 रुपे किलो और चावल 20 रुपे किलो। बाहर एक बोड लगा है, जिस पर लिखा है राशन की दुकान। यहाँ पर कुछ व्यक्ति दिखाए गए हैं। इस चित्र से हमने क्या अनुमान लगाया। तो इस से हमने ये अनुमान लगाया कि ये एक दुकान का चित्र है। दूसरे चित्र में एक आदमी और एक औरत एक बच्चे के साथ दर्शाए गए हैं। और चित्र के नीचे लिखा है परिवार। तो इस से हमने क्या अनुमान लगाया। कि ये एक परिवार का चित्र है। चित्र तीन। यहाँ पर महिला और पुर्शों के भीर दिखाई गई है। तो इस से हमने क्या अनुमान लगाया। कि ये लोग हैं। चित्र चार यहाँ पर इस चित्र में एक गाय खड़ी दिखाई गई है। और कुछ व्यक्ति आते हुए दिखाई दे रही हैं। तो इस से हमने क्या अनुमान लगाया। कि ये एक गली का चित्र है। प्रिष्ट पांच यहाँ पर पांच चित्र हैं। पहले चित्र में एक महिला को गैस पर खाना बनाते वे दिखाई गया है। और उसके आस-पास कुछ बरतर रखे हुए दिखाई दे रहे हैं तो इससे हमने क्या अनुमान लगाया? इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये रसोई घर का चित्र है यहाँ पर एक अन्य चित्र में जो दिखाया गया है उसके लिए हम आपसे ये पूछन चाहते हैं कि जब आप अपने घर के बाहर जाते हैं और घर के अंदर आते हैं तो आप किस चीज का इस्तिवाल करते हैं? यानि आप क्या खोलते और क्या बंद करते हैं? तो इस से हमने ये अनुमाल लगाया कि ये एक दर्वाजे का चित्र है एक अन्य चित्र में एक जोपड़ी दिखाई गई है और जोपड़ी के पीछे बाड़ बनी हुई दिखाई दे रही है कुछ पेड़ नजरा रहे हैं और जोपड़ी के बाहर कुछ मुर्गिया और पक्षी दाना चुग रहे हैं यहाँ पर एक छपपर, एक दर्वाजा और कुछ खड़किया भी दिखाई दे रही है तो इस से हमने क्या अनुमाल लगाया? इस से हमने ये अनुमाल लगाया कि ये एक घर का चित्र है में दो महिलाएं खड़ी बाते करती दिखाई गई है एक महिला के पास उसका बच्चा भी खड़ा है पहली महिला के पीछे उसकी कपड़े सूख रही है और दूसरी महिला के पीछे बाल्टी में कपड़े रखे दिखाई गए है तो जब हम अपने पास में रहने वाली लोगों से बात करते हैं, तो उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम कहते हैं पड़ोसी। तो इससे हमने क्या अनुमान लगाया? इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये पड़ोसी है अगले और अन्तिम चित्र में एक महिला को काला कोट पहने दिखाया गया है उसके हाथ में एक फाइल है और गले में बेंड लगा है तो इससे हमने क्या अनुमान लगाया? इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये एक वकील का चित्र है शिक्षक निर्देश सहभागियों से बारी-बारी सभी चित्रों की पहचान करवाएं चित्रों के नीचे उससे संबंदित शब्द दिये गए हैं चित्र के आधार पर शब्दों को अनुमान लगा कर पढ़ने के लिए कहें चित्र के नीचे लिखे शब्दों को अंगुली रख कर पढ़वाएं प्रिष्ट छे चित्र से अनुमान लगा कर पढ़िये आपके घर में इन में से क्या-क्या है सही का निशान लगाईए पहले चित्र में मिट्टी से बना एक चूला दिखाया गया है जिसके आस-पास लकडियां रखी हैं तो इससे हमने क्या अनुमान लगाया? इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये एक मिट्टी का चूला है एक अन्य चित्र में एक चारपाई दिखाई गई है जिसे हम पलंग भी कहते हैं जिससे हम सोनी के काम में लेते हैं तो इससे हमने क्या अनुमान लगाया? इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये एक पलंग है एक अन्य चितर में एक महीने की संख्याईं दिखाई गई हैं जिस पर रवी, सोम, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र और शन्य लिखा है और साथ ही एक से 31 तक की संख्याएं दिखाई गई हैं तो इससे हमने क्या अनुमान लगाया? इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये एक कैलेंडर का चित्र है अगले चित्र में एक वाहन दर्शाया गया है जिसके दो पहिये, एक हैंडल, एक घंटी, एक बैठनी की गद्दी, एक गद्दी और पैडल दिखाया गया है तो इससे हमने क्या अनुमान लगाया? इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये एक साइकिल का चित्र है अगले चित्र में एक वस्तु दिखाई गई है जिसका प्रियोग रसोई घर में खाना बनाने में किया जाता है और इसमें गैस भरी होती है तो इससे हमने क्या अनुमान लगाया? इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये एक सिलेंडर का चित्र है इस प्रिष्ट के अंतिम हिस्से में एक वस्तु दिखाई गई है जिसका इस्तमाल घर में पानी के लिए किया जाता है इसे हम खोल और बंद भी कर सकते हैं जितना पानी लेना हो उतना लेकर उसे बंद किया जाता है तो बताईए ये क्या है? तो इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये एक नल का चित्र है प्रिष्ट साथ पढ़िए और लिखिए अ से कौन कौन से शब्द बन सकते हैं अ से अलमारी और अ से अनार यहाँ पर अलमारी और अनार का चित्र बना है इस तरह आप भी अ से और बहुत सारे शब्द बना सकते हैं और उन्हें लिख सकते हैं यहाँ पर कुछ बिन्दों की मदद से अ लिखना सिखाया गया है अब आप अ को बिन्दों की मदद से और बिना बिन्दों से लिखना सीखिए और इस पंक्ती को आगे बढ़ाईए अगला अक्षर है आ पहले हमने अ सीखा और अब सीखेंगे आ आ से बहुत सारे शब्द बन सकते हैं यहाँ पर दो शब्द बनाए गए हैं और उन्हें चित्र की मदद से समझाया भे गया है जैसे पहले चित्र में आ से आदमी लिखा है और यहाँ पर एक आदमी का चित्र है साथ ही आ से आम लिखा है और उसके उपर आम का चित्र बना है अब आप आ की मदद से बहुत सारे शब्द पढ़ और लिख सकते हैं यहाँ पर आ को कुछ बिंदों की मदद से दिखाया गया है अब आप इन बिंदों की मदद से आ बनाईए और लिखिये साथ ही आप बिना बिंदों की मदद से भी आ को लिखिये और इस पंक्ती को आगे बढ़ाईए शिक्षक निर्देश सहभागियों से बारी बारी चित्र की पहचान करवाएं चित्र के नीचे लिखे शब्दों को अंगुली रख कर पढ़वाएं और सहभागियों से अक्षर लिखवाएं अ और आ की आवाज और आक्रती में अंतर को भी समझाएं इसी तरह बाकी अक्षरों को पढ़वाने और लिखवाने का काम करें प्रिष्ट आठ न यहाँ पर दो चित्र दिखाए गए हैं और जिस चीज के वो चित्र हैं उनके नाम उन चित्रों के नीचे लिखे हैं जैसे पहला चित्र नदी का है और उसके नीचे लिखा है नदी दूसरा चित्र नल का है और उसके नीचे लिखा है नल अब आप न की मदद से और भी बहुत सारे शब्द लिख सकते हैं यहाँ पर कुछ बिंदों की मदद से न लिखना सिखाया गया है अब आप इन बिंद्वों की मदद से न को बनाएं और बिना बिंद्वों की मदद से भी न को बनाना सीखें और इस पंग्ती को आगे बढ़ाएं अगला अक्षर है ना यहाँ पर एक नारियल का चितर है और उसके नीचे ना से नारियल लिखा है दूसरा चितर एक अंगुली का है जिसमें नाखून को दिखाया गया है और इसके नीचे लिखा है नाखून इसका मतलब ये हुआ कि ना से नारियल और ना से नाखून बना इसी तरह से आप ना से और भी बहुत सारे शब्द बना सकते हैं और उन्हें लिख भी सकते हैं अब यहाँ पर कुछ बिंदों के मदद से ना को बनाना सिखाया गया है अब आप इन बिंदों को मिला कर ना को बनाएं और उन्हें लिखना सीखें साथ ही बिना बिंदों की मदद से भी ना को बनाना सीखें और इस पंक्ती को पूरा करें प्रिश्ट नौ अगला अक्षर है प यहाँ पर दो चित्र दिखाये गए हैं जो प से बनते हैं जिनके नाम प से हैं पहले चित्र में एक पपीता दिखाया गया है और एक कटा हुआ पपीता भी दिखाया गया है और उसके नीचे लिखा है पपीता दूसरे चित्र में एक पत्ता दिखाया गया है और उसके नीचे लिखा हुआ है पत्ता तो इस तरह से प से क्या बना? इस तरह से प से बना पपीता और पत्ता इस प्रकार आप प की मदद से और भी बहुत सारे शब्द लिख और पढ़ सकते हैं अब यहाँ पर कुछ बिन्वों की मदद से प को लिखना सिखाया गया है आप इन बिंद्वों को मिलाकर प को लिखना सिखिए साथ ही बिना बिंद्वों की मदद से भी प को लिखिए और दी गई पंक्ती को पूरा भी कीजिए अगला अक्षर है पा यहाँ पर दो चित्र दिखाये गए हैं पहला चित्र पालक का है और उसके नीचे लिखा हुआ है पालक दूसरा चित्र एक पायल का है और इस चित्र के नीचे लिखा है पायल तो इसका अर्थ यह हुआ कि पा से पालक और पायल बना इसी प्रकार आप पा की मदद से और भी बहुत सारे शब्द लिख और पढ़ सकते हैं अब यहां पर कुछ बिंदों की मदद से पा को लिखना सिखाया गया है अब आप स्वयम इन बिंदों को मिला कर पा को लिखना सीखिए और साथ ही बिना बिंदों की मदद से भी पा को लिखिए और इस पंक्ती को पूरा कीजिए प्रिष्ट दस अगला अक्षर है स यहाँ पर दो चित्र हैं पहले चित्र में एक प्लेट में दो समोसे रखे हैं और उनके नीचे लिखा है समोसा यहाँ पर एक अन्नी चित्र में एक सळक को दिखाया गया है जिस पर एक कार चलती दिखाई गई है और सळक के किनारे एक गर बना है इस चित्र के नीचे लिखा है सळक तो स से क्या क्या बना? स से बना समोसा और स से बना सडक. अब आप स की मदद से और भी बहुत सारे शब्द पढ़ और लिख सकते हैं. यहाँ पर कुछ बिंद्वों की मदद से स को बनाना सिखाया गया है. अब आप स्वयम इन बिंद्वों को मिलाकर स को लिखना सीखिए और साथ ही इस पंक्ती को आगे बढ़ाईए. अभी हमने स से बनने वाले शब्द सीखे. अब हम सीखेंगे सा. यानि सा से बनने वाले शब्द. यहाँ पर दो चितर दिखाए गए हैं. पहले चितर में साथ का अंक बना है और उसके नीचे शब्दों में साथ भी लिखा है. और साथ ही एक साइकिल का चितर है जिसके नीचे लिखा है साइकिल. तो सा से साथ और सा से साइकिल बना. इसे प्रकार आप सा की मदद से और भी बहुत सारे शब्द पढ़ और लिख सकते हैं. यहाँ पर कुछ बिंदों की मदद से सा को बनाना सिखाया गया है. अब आप स्वयम इन बिंदों को मिलाकर सा को बनाना सीखिए. और साथ ही बिना बिंदों की मदद से भी सा को बनाईए और इस पंक्ती को पूरा कीजिए. प्रिष्ट ग्यारा अगला अक्षर है र. यहाँ पर दो चित्र बने हैं. पहला चित्र एक रसी का है और इसके नीचे लिखा है रसी. दूसरे चित्र में एक बर्तन में रस्गुल्लों को दिखाया गया है और उसके नीचे लिखा है रस्गुल्ला. तो इस तरह से हमने क्या जाना? हमने ये जाना कि र से रसी और रस्गुल्ला बना. इसी प्रेकार आप र अक्षर की मदद से और भी बहुत सारे शब्द पढ़ और लिख सकते हैं. अब आप यहाँ पर कुछ बिंदों की मदद से र अक्षर को लिखना सिखाया गया है. अब आप इन बिंदों की मदद से र अक्षर को बनाना सीखिए और बिना बिंदों की मदद से भी र को बनाईए और इस पंक्ती को पूरा कीजिए. हमने सीखा र, अब हम सीखेंगे रा यहाँ पर दो चितर बने हैं पहले चितर में कलाई पर राखी बन्दी है और इसके नीचे लिखा है राखी दूसरा चितर एक रानी का है और उसके नीचे लिखा हुआ है रानी तो इस तरह रा से क्या-क्या बना? रा से बना राखी और रानी अब आप रा की मदद से और भी इसी प्रकार बहुत सारे शब्द पढ़ और लिख सकते हैं यहाँ पर कुछ बिंदों की मदद से रा को लिखना सिखाया गया है अब आप इन बिंदों को मिला कर रा को लिखना सीखिए और बिना बिंदों की मदद से भी रा को लिखिए और पंक्ती को पूरा कीजिए प्रिष्ट बारह अगला अक्षर है व यहाँ पर दो चित्र दिखाये गए हैं पहला चित्र एक वन का है जिसके नीचे लिखा है वन और दूसरा चित्र एक वकील का है और उसके नीचे लिखा हुआ है वकील तो इससे हमने क्या जाना? इससे हमने ये जाना कि हम व अक्षर की मदद से वन और वकील शब्द बना सकते हैं अब आप भी व की मदद से और भी इसी प्रकार बहुत सारे शब्द पढ़ और लिख सकते हैं यहाँ पर कुछ बिंदों की मदद से व को लिखना सिखाया गया है अब आप इन बिंदों को मिला कर व अक्षर को पूरा कीजिए और साथ ही खाली पंक्ती में बिना बिंदों की मदद से भी व अक्षर को लिखिए तो अब हमने सीखा व से बनने वाले कुछ शब्द और अब हम सीखेंगे व अक्षर से बनने वाले शब्द यहाँ पर दो वाद्यंत्र दिये गए हैं और उनके नीचे लिखा है वाद्यंत्र अगला चित्र एक वाइरस का है और उसके नीचे लिखा है वाइरस तो इस तरह से वा से वाद्ययंत्र और वाइरस बना। इसी प्रकार आप वा अक्षर से और भी बहुत सारे शब्द पढ़ और लिख सकते हैं। यहाँ पर कुछ बिंद्वों की मदद से वा को लिखना सिखाया गया है। अब आप इन बिंद्वों की मदद से वा अक्षर लिखना सीखिए। और बिना बिंद्वों की मदद से भी वा अक्षर को लिखिए और पंग्ती को पूरा कीजिए। प्रिष्ट तेरह मेरे शब्द इस प्रिष्ट पर एक खाली स्थान दिया गया है। यहाँ पर आप बनाए गए शब्द लिख सकते हैं। इस खाली स्थान में आप अब तक सीखे हुए शब्दों को लिख सकते हैं। शिक्षक निर्देश परिवार और पडोस विशे पर बाच्चीत करें। सहभागियों से आसपास के लोगों की संस्कृति एवं सामाजिक संबंधों के बारे में चर्चा करें। सहभागियों से पूछ कर इस विशे से जुड़े तीन चार शब्द लिखें। ये शब्द उनकी अपनी भाशा के भी हो सकते हैं। जैसे रसोई घर के लिए चौका, नमक के लिए नून, लून, लौन, आदी।